नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। मैं हमेशा ही आपको वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की खास बातें अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बताता रहता हूँ। आज मैं जिस विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ वो है बनते हुए काम क्यों बिगड़ जाते हैं, क्यों लीगल इश्यूज बन जाते हैं, क्यों बेवजह के कोर्ट केस, झगड़े, दुश्मनी होने के कारण बन जाते हैं। ऐसी कौन सी दिशा में वास्तु दोष है जिसकी वजह से इस तरह की समस्याएं बनती है, वास्तु दोष किस प्रकार से होता है, आज मैं आपको इसके बारे में कुछ खास बातें जरूर बताऊंगा। आप मेरी इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर देखिएगा। मेरी वीडियो आपको एक बार में समझ ना आए तो आप मेरी इस वीडियो को रिपीट करके भी जरूर देखिएगा, तो आपको पता चलेगा कि मैंने अपनी इस वीडियो में कितने सरल तरीके से वास्तुशास्त्र के बारे में जानकारी दी है। आपका अपना घर किसी भी दिशा का है, चाहे नॉर्थ फेसिंग है, चाहे ईस्ट है, चाहे वेस्ट है, चाहे साउथ है या डायगोनल है। जिस घर के नॉर्थ वेस्ट जोन में, इस जोन में किसी भी प्रकार की गहराई बन जाती है। गहराई कैसे बनती है? यहाँ पर अंडरग्राउंड वाटर टैंक बना दिया जाता है या रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक बना दिया जाता है, या फिर यहाँ पर बोरवेल कर दिया जाता है, यानी बोरवेल लगा दिया जाता है। तो भी यहाँ पर ऐसे घर में रहने वालों को कई प्रकार की समस्याएं आती है। कोर्ट केस, झगड़े, दुश्मनी होने के कारण बनते हैं। जो भी काम करते हैं हर काम में बार बार परेशानी आकर खड़ी हो जाती है और कोई काम पूरा नहीं होता। ऐसा काम अटक जाता है कि उसके पूरे होने के चांसेस भी कहीं से कहीं तक नहीं बनते जब नॉर्थ वेस्ट कोने में गहराई हो जाती है, या नॉर्थ वेस्ट कोने में फर्श की ढलान साउथ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में, नॉर्थ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में फर्श की ढलान हो जाती है, तो भी इस तरह की समस्याएं देखने को मिलती है। कुछ जगह होता क्या है कि जब घर बनाते हैं तो ऐसे में घर इस प्रकार से बना लेते हैं, ये एरिया कंप्लीट ओपन छोड़ दिया जाता है पार्किंग के लिए, और पूरे घर का फ्लोर लेवल एक लेवल का हो जाता है और ये लेवल डाउन हो जाता है, किस चीज़ में, फ्लोर के लेवल में, तो भी ऐसे घर में रहने वालों को कई प्रकार की परेशानी आती है, जैसे झगड़े होने का कारण, लीगल इश्यूज, कोर्ट केस, दुश्मनी होने के कारण बन जाते हैं। तो इसलिए जब आप अपना घर बनाएं तो ये हिस्सा यानी नॉर्थ वेस्ट जोन कभी भी नीची नहीं होनी चाहिए। इसी प्रकार नॉर्थ वेस्ट जोन यदि ऊंची हो जाती है, क्या हो जाती है, ये एरिया ऊंचा हो जाता है, तो भी कोर्ट केस, झगड़े, दुश्मनी होने के कारण बनते हैं। परिवार के अंदर भी झगड़े होते हैं, बाहर भी झगड़े होते हैं। आप जॉब करते हैं तो जॉब में भी परेशानियां बनी रहती है। आप अपना व्यापार करते हैं तो आपके जितने भी क्लाइंट है, कस्टमर है, उनके साथ भी आपकी अनबन होती रहती है। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, कहीं से कहीं तक कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप इस एरिए को नीचा करें। कितना नीचा करें कि आपके घर के अंदर के लेवल के बराबर होना चाहिए। ध्यान रखें, नॉर्थ वेस्ट का एरिया यानी वायव्य कोण नॉर्थ ईस्ट के एरिए से यानी ईशान कोने से, नॉर्थ से यानी उत्तर दिशा से नीचा नहीं होना चाहिए। आप इस बात का ध्यान रखेंगे तो आपको इसका फ़ायदा जरूर मिलेगा। इसी के साथ जो नॉर्थ वेस्ट का कॉर्नर है, ये पश्चिम दिशा से, नैऋत्य कोने से और दक्षिण दिशा से ऊंचा नहीं होना चाहिए। गलती से इन तीनों दिशाओं से ये एरिया ऊंचा हो जाता है तो भी कोर्ट केस, झगड़े, दुश्मनी होने के कारण बनते हैं। ऐसे ही जो साउथ ईस्ट का एरिया है यानी अग्निकोण है, ये लेवल और नॉर्थ वेस्ट वायव्य का लेवल, ये दोनों बराबर भी हो सकते हैं और अग्नि कोने से वायव्य कोण यानी नॉर्थ वेस्ट जोन आपका हल्का सा नीचा भी हो सकता है। लेकिन जब वायव्य कोण हल्का सा नीचा होगा तो इससे नीचा आपका उत्तर दिशा यानी नॉर्थ डायरेक्शन और नॉर्थ ईस्ट जोन होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? नीची होनी चाहिए। इन बातों का आप ध्यान रखते हैं तो आपके यहाँ जो लीगल इशू हो रहे हैं उनसे आपको राहत मिल जाएगी। जो परिवार में या आपके कस्टमर के साथ झगड़े होते हैं वो झगड़े धीरे धीरे करके ख़त्म होने शुरू हो जाएंगे। आपको हर तरफ से हेल्प मिलनी शुरू हो जाएगी, सहायता मिलने के रास्ते बनते चले जाएंगे। क्योंकि नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर को वायव्य कोण भी कहा जाता है, हवा का कोना भी कहा जाता है। और यहाँ पर जब हवा का कोना एक्टिवेट हो जाता है तो आपको भरपूर काम भी देता है। हर व्यक्ति आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है। व्यक्ति के साथ साथ परमात्मा भी आपकी हेल्प करने के लिए हर वक्त तैयार रहता है। बस बशर्ते नॉर्थ वेस्ट जोन में किसी भी प्रकार का वास्तु दोष नहीं होना चाहिए। चलिए इसी के साथ मैं आपको एक खास बात और बताना चाहूँगा। जो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर है अगर ये छत के लेवल में अकेला ये ऊंचा हो जाता है और बाकी का सारा लेवल नीचा रह जाता है तो भी आपके यहाँ कोर्ट के झगड़े दुश्मनी होने के कारण बनते हैं। आपकी कोई भी व्यक्ति हेल्प करने के लिए तैयार नहीं होता। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर किसी भी कीमत पर फर्श के लेवल में ऊंचा नहीं होना चाहिए, छत के लेवल में ऊंचा नहीं होना चाहिए और फर्श के लेवल में नीचा भी नहीं होना चाहिए। किससे? नॉर्थ से, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर से नीचा भी नहीं होना चाहिए। इन बातों का आप ध्यान रखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। मैं अपनी हर एक वीडियो में आपको ऐसी ऐसी खास बातें बताता हूं जिसको आप अपने यहाँ पर अप्लाई करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। मैं अपनी हर एक वीडियो में आपकी समस्याओं का समाधान भी प्रॉपर तरीके से बताता हूं। मैं अपनी किसी भी वीडियो में एडवाइस देने में, सलाह देने में कभी भी कंजूसी नहीं बरतता। आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा। आपको एक बार वीडियो देखने में समझ नहीं आ रहा तो आप मेरी वीडियो को रिपीट करके ज़रूर देखिएगा। जब आप मेरी वीडियो को एक बार, दो बार, तीन बार देखेंगे आपको पता चलेगा कि बंसल जी बिल्कुल सरल तरीके से आपकी समस्याओं का समाधान बताते हैं। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं और आपको कहीं से कहीं तक कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि बंसल जी द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। मैं हमेशा ही वास्तुशास्त्र के साथ-साथ अपने अनुभव की खास बातें आपको बताता रहता हूँ। आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपने यहाँ हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर साढ़े चार सौ प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो भी देखकर अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने अलग-अलग विषयों पर बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है। आप वो वीडियो भी देखकर अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। जैसे मैंने वीडियो बनाई हुई है vastu remedies for south east extension dead end house के बारे में। आपका इस तरह का कोई Plot है, घर है, तो आप मेरी ये वीडियो देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। मैंने ऑफिस के बारे में भी बताया है कि ऑफिस में किस प्रकार से कैसे सेटअप करना चाहिए। स्टोर रूम के बारे में भी बताया कि स्टोर रूम कहाँ होना चाहिए और क्या-क्या सावधानी हमें बरतनी चाहिए। किचन, किचन में किस प्रकार से किचन का वास्तु हमें किस प्रकार से देखना चाहिए, कैसे हमें सही करना चाहिए, चिल्ड्रन रूम किस दिशा में होना चाहिए, ड्राइंग रूम कहाँ बनाना चाहिए, स्वास्थ्य और धन के लिए किस दिशा को सही करना चाहिए। मैंने इस प्रकार से बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है, आप मेरी वो वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है वो सारी वीडियो आपको आपकी स्क्रीन पर इस तरीके से नजर आए। आप मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हो सकता है मेरी यह वीडियो उस व्यक्ति के काम आ जाए। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।